हलो वेलकम मैं यूटूब चैनल और सभी का मेरे चैनल में स्वागत तो गाइस आज मैं बनाने जा रही हूँ चार तरह के पकोड़े और क्योंकि बारिस इधर होई रही है दो तीन दिन से तो आज मन करा चलो पकोड़े बनाते पकोड़े बनाने के लिए मैंने इधर काटके हूए हम में प्याच और आलू हरी मर्च ये सब काटके रख लिया और हरी मिर्च कर थी भी शयादा कर सकते हैं हुआ अगर हम प्याच जादा मैंने नहीं काटी 2 से 4ह मिर्च काटी है और प्याच और आलू को कहता बारीक बारीकस कर दिके बेशन को already मैंने चान के रखा था और इसमें नमक स्वात के अंसार एड़ कर दिया और नमक एड़ करने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा रेड चली पौलर भी मिक्स कर दिया एंड इसके बाद आगर आप आड्ट करना चाहते तो आप थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हो और हां यहाँ पे हल्दी को आप इसकेप कर देना कि हल्दी तो अल यादी हमारे इसमें पड़ी हुई है तो हम यहाँ पे सिर्फ भोसरि품 गरम मसाले का आड़ करेंगे तो गरम मसाला एड़ करने के बाद अगर आप चाहते हो तो आप सब्जी अगर मसाला जो होता है उसको भी इसमें डाल सकते हैं तो हम यहां पर थोड़ा सा सब्राइब शारी मसाला डालने के बाद इसको अगर थोड़ी कुर्कुरि बनाना चाहते ब्रका करने के लिए आप इसमें डालीजी थोड़ा सा पानी और फैद सकते हो और इसके बाद आपको इसको ज्यादा गीला गीला नहीं करना है बस थोड़ा सा एक तरह सा रखना है कि हाँ यह आपस में अच्छे से मिल जाए तो बहुत ही अच्छे से मिल गया है जो बेसन है आपको इसमें कुछ ज्यादा भी नहीं करना है ओबलोड करो तो बेसन की बेसन तेल भी महीड़ा थी तेल भी हमारा युदि हो गया है तो चलिए अब हम सुरुधात करते हैं अपनी पकोडी बनाने की कि देखिए जब आपका जो तेल हीट हो जाए अच्छे से बुढूरा देने लगी तो आम समझे हां आपका तेल हो गया है जब यहां पुड़ि छोड़ तो यहां पर मैंने त्यार कर लिए यह वाली बैस बनाने के बाद आप मैं दूसरी इस एक यह व्यशन तियार करती हैं इसको आप में सबसे पहले इसमें रेड चिली पासर मैंने एंडोब कर लिया और और थोड़ा सा गर्व मसाला दाक्रा ले लेंगे और पानी को अच्छे से एट करने के बाद इसको अब एक चम्मज से मिलाते रहेंगे तो इससे एगर आप इसको मिलाते रहेंगे तो आपका यह पेश्ट बन के त्यार हो जाएगा बहुत ही बढ़िया सा आपको अकर लग रहा है हाँ गाला बहुत ज़्यादा जब गाला हो बस थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसको पेश्ट को आपको बनाना है धेर सारा पानी एक वाट डाल दोगे तो आपका यह पेश्ट अच्छा नहीं बन पाएगा इसलिए आपको जितना धीरे धीरे इसमें पानी डालेंगे और इसको चलाते जाएंगे उतना ही अच्छा आपका यह पेश्ट बन के आएगा तो चली है हमारा पेश्ट जहां तक है यह बन के तयार हो गया है अच्छे से और अच्छे सा पेश्ट बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा आपको पानी और ऐड करना होगा कि अभी यह काफी थिक है आपको इतनी भी थिकनस नहीं चाहिए इस त्रव माँ तो चोड़े इंशारआार आपके पेस्ट बार रहा है आपका पेस्ट थें वहीं भीज में छलागते वह होगाी और धेहरे रहेर पाने के त्यार हो। तो इसकी में खटाई बनाऊंगी लेकिन इसकी जो डिस्ट्रिपी उसे में शेड नहीं कर पाई हूँ लेकिन मैं इसे नेक्स टाइम जरूर शेड करूँगी तो चलिए हमारे ये पकोड़े बनके त्यार हैं इन्हें हम निकाल लेते हैं देखें एक दम कुर कुरे क्रिस्पी पकोड़े बनके आए हैं और इस तरह से अगर इसका सारा देखिए सब कुछ दिख रहा है ये पकोड़े खाने में बहुत तो चलिए अब लिया हमने दूसरा वेसन दूसरा वेसन और चिफ्स आलू जो थे आलू को मैं चिफ्स टाइम मे जोड़ने के बाद आपके पकोड़े हैं थोड़ा सा ही टाइम लेंगे आप सिलो गैस रखो आपको हाई गैस नहीं करनी है क्योंकि इनमें थोड़ा सा टाइम ही लगता है जितना अच्छे से आलू का लेगा और आपका चिफ्स बहुत ज्यादा किरस्पी बनेगा तो यहा तो हमारे पकोड़े हैं अच्छे से पलट देंगे तो कलचल से जबां पलटेंगे तो आपको दिखेगा कि आपके जो चिप्स पकोड़े हैं वो एक तरफ ली बिल्कुल ही सिख गया तो यह देखी सिख की तयार है अब इस सीखने के तयार होने के बाद हम इनको निकाल लेंगे इनको लिका लिया एक प्लेड में लिकालने के बाद एक साइट रग दी मैने चिराई तो चाय भी पकोड़े के साथ अच्छी लगती है इसलिए मनें चाय की पहीं रखा हैं महुसम बहुत थंडा है और इसके साथ मैं मैंने बनाई मिर्च के पकोड़े तो बैसन हमारा अलेट इसको भिलान प्रक चाइब लिए लोग को नहीं पिट करते हैं। नहीं पत्रविए चिप्स प्रें किया नियुक्त, कि प्रश्ट वर्मिर्श जयाओब यह ने पेख़ें। और इसलिए मैंने बराबर चला दिये और बराबर चलाने बाद देखी हमारी इदर चाई भी कापी अच्छे से खौल रही है का चाई ना पकोड़ों साथ जादी ही अच्छी लगती तो मैंने खूप जादे से चाई बनाई है बस कुछ जाद लोग नहीं है लेकिन चाई तो बहुत ही जड़ा सब की ही मन पसंद है तो यहां में पकोड़े भी हमारे अल्लेडी सिख गये तो इनको भी हम एक ब्लेड में निकाल लेते हैं अरे मिर्च पकोड़ी भी तैयार हो गई है अब इनके बाद मैं जो चौथी पकोड़ी बनाने वाली हूं वो आमको खटी मीठ चाट की थार है बहुत यहां टेस्टिलर बस मेरे इतना वहां पर यहां पर चूट गया दो के चाई पकोड़ी ले चलती है व्यान कैसी लगड़े तो यह हां पर मैंने जो यह पकोड़ी बनाई थी है टbalanced metric माटली टमाटा होताह नहीं है तो उसको मैंने बेशन इसां में लगाया और लगा कि इससे घ्राइन में डाल दया तो यह सिखने में थोड़ा टाइम ले रहा है इसे अगर पकोडा इसके उपर तेल डाल 2023 तो हम्हारा पकोडा यह भी पकोड़ा हमारा थोड़ा साथ्य हमेर ले रहा है अगर हम हलके हैँ हिसने hashtag निकाल लेंगे प्लेट में निकाल में लिकाना बाद आप क्या करना है यदि में आपको इसी वीडियो क्या है इस तरह इस दूसफी तरह से आपको फिर और से और बनाना है सबसे पहले एस फक्लाबोए हल्काठना होने के बाद आपको इसको कटिंग देखेंगे देक्षारी और फॱकी लिए पूरी तरह से तनी ह्याकशहुआlud और आपको प्याजक प्याज्च टॉकर तरह ने ईपनayı कंग साध़ में तो भी नचाहते हैं ग्लाइद को यहां पर हैं relations कि द्राइब तो सब्सक्राहता टो इसले बेहां साधय के बीटेंटे की संधार सब्सक्राइब थोड़ा शव्यावग का तुबद किक O निर्च रैट चिली पाउडर एड़ करा और यह सब एड़ करने के बाद इसमें टोमाटर आपने भूना था जो टोमाटर पकोडी बनाद बना तो मैं अब चोटी-चोटी सी कर लोंगी सारे ही टोमाटर की इस तरह से और इसका जो पानी निकलना ने रस यही सबसे वादर ज् प्याज की पेष्ट में प्याज प्याज की पेष्ट में एड करने के बाद ऐसे अधि करने के बाद इसके बीविवाटagen तो की मुझने के यह चूर्पर एका прошोऊ के तरसे सज्व तो के लाए बचेश घंछ लो तिमाटर और प्याज का उसको आप इसकी अंदर इस तरह से भर दीजिए और भरने के बाद इस तरह से अब जो ज़्यादा इस प्याज की प्याज की दूसरी पकॉड़ी और इसके उपर थोड़ा सा हम जो हमारी बच्य हुई खट्टी मीठी चटनी का मसाला है उसे भी हम इसमें एड़ कर देंगे उपर से और फिर इसका खाने का यार मजा ही अलग था एक्तम ऐसा लग रहा जो ठेले पर हम चार्ट निखाते हैं बस उस वाली चार्ट का जो किसी-किसी ठेले की चार्ट का स्वाद बहुत ही ज़्याद तो यह बनके त्यार है हमारे आज का यही था वीडियो अच्छा लग तो लाइक करने हैं